नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। मेरा नाम है संदीप कुमार अग्रवाल और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने channel Daily Dose में। आज है 8 November 2020 और हम डिस्कस करेंगे आज के कुछ Important क्वेश्चंस। चलिए फिर शुरू करते हैं। पहला सवाल है, When is National Cancer Awareness Day is celebrated? तो नेशनल मतलब इंडिया में हम लोग कैंसर के लिए जो अवेयरनेस सेलिब्रेट करते हैं उसके लिए एक खास दिन है, वो हम लोग हर साल 7 November को सेलिब्रेट करते हैं। ठीक है, ये जो डे है ये आपका ऑफिशियली फर्स्ट टाइम 2014 को स्टार्ट किया गया था by the union health minister doctor Harshvardhan ji के द्वारा। ठीक है, और बाय कॉन्सेंट मतलब बाय को इनसाइट्स आपका जो ये जो है डे वो आ, टकराता है आपका साइंटिस्ट मैरी क्यूरी, जो कि जिनको नोबेल प्राइज मिला था for physics and also for the chemistry, और इन, इन्होंने ही रेडियम की डिस्कवरी की थी। ठीक है, तो बेसिकली ये जो डे है ये हम लोग सेलिब्रेट करते हैं ताकि अवेयरनेस रेज किया जाए और इसके जो सिम्टम्स है, इसके जो ट्रीटमेंट्स है, मतलब कैंसर को लेके, ठीक है, कि अगर आपको कैंसर होता है तो या फिर हमें कैसे पता चलेगा, इसका ट्रीटमेंट कैसा होगा, कैसे किया जाएगा, ये सब चीज के बारे में अवेयर किया जाता है। तो अगर हम डब्ल्यू एच ओ के बात को अगर समझें देखें तो उनका कहना है कि वर्ल्ड में दूसरे नंबर पर आते हैं वो लोग जिनका डेथ से मतलब कैंसर की वजह से आपका डेथ होता है। कहने का मतलब second leading cause of death globally. ठीक है, तो ये है आपका अगला सवाल है, name the tri service exercise conducted by India special force. तो इंडिया स्पेशल फोर्स के द्वारा कौन सा ट्राई सर्विस एक्सरसाइज किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है बुल स्ट्राइक। बुल स्ट्राइक उस ट्राई सर्विस एक्सरसाइज का आपका नाम है, और ट्राई सर्विस कहने का मतलब इसमें तीन जो है पार्ट्स, कहने का मतलब इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स, ये तीनों मिलके एक्सरसाइज कर रही हैं। उनका जो थीम है मतलब जो उन पे काम है उस पे वो लोग ट्रेनिंग कर रही हैं। ठीक है, तो ये जो ट्रेनिंग है अंडमान निकोबार के जो कमांड है ये तीन दिन के लिए किया जा रहा है, जिसका नाम है बुल स्ट्राइक, और ये ऑर्गेनाइज किया जा रहा है टेरेसा आइलैंड में, जो कि Nicobar island of Nicobar group of island है। ठीक है, इसमें डिफरेंट डिफरेंट चीजों के बारे में उन लोग को बताया जा रहा है। एंटी टेरर है, फिर उसमें आर्मी पैराशूट ब्रिगेड भी है, कुछ स्पेशल फोर्सेस है, कुछ पैराट्रूप्स है जिसमें आपका आप पैरा कमांडोज भी आते हैं, फिर उसके बाद सर्च एंड रेस्क्यू भी है, मेडिकल एवैक्यूएशन भी है। तो ये सब चीजों पे वो लोग का एक्सरसाइज किया जा रहा है।
अगला सवाल है who chair the virtual global investor round table 2020? तो 2020 का VGIR virtual global investor round table किसके द्वारा चेयर किया गया? ये चेयर किया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। तो नरेंद्र मोदी जी ने इसका virtual global investor round table का चेयर किया है और इसमें इन्होंने कुछ पॉइंट्स पर डिस्कस किए, जैसे कि इंडिया का economy, investment outlook, structural reforms, ये सब चीजों के ऊपर बात की है और इन्होंने बताया है कि इनका विजन है कि country five sorry five trillion dollar economy को अचीव करे, ठीक है। साथ ही साथ ये इंडिया जो है वो डिफरेंट इन्वेस्टर है, उसके बाद फिर डिफरेंट बिजनेस लीडर है, वो सबको अपॉइंट कर रही है या फिर आमंत्रित कर रही है कि आप हमारे साथ आके बिजनेस करें और हमारा जो मार्केट है उसको थोड़ा सा डेवलप करें। तो ये है आपका virtual global investor round table. अगला सवाल है who has named as the new president of Hockey India? तो हॉकी इंडिया के न्यू प्रेसिडेंट किन्हें चुना गया, किन्हें बनाया गया गया है? तो ये बनाया गया है ज्ञानेंद्र निगोम्बम, ज्ञानेंद्र निंगोम्बम, ठीक है। ये आपके मणिपुर से बिलोंग करते हैं और इनको अनअपोज्ड अनअपोज्ड इलेक्ट किया गया है। मतलब इनका जब सिलेक्शन हो रहा था, इलेक्शन हो रहा था, तो कि किसी ने इसके खिलाफ कोई, अ, मतलब दिलचस्पी नहीं दिखाई और मतलब इनको अपोज नहीं किया, तो फाइनली इनको अपॉइंट कर दिया गया है as a president of Hockey India, ठीक है। ये रिप्लेस करने जा रहे हैं मोहम्मद मुश्ताक अहमद जी को, जिनको अपॉइंट किया गया है as a senior vice president post. ये जो है ये दो साल के लिए इस पोस्ट पे रहेंगे, ठीक है। अगला सवाल है when was the bilateral, uh, summit between India and Italy was held? तो इंडिया और इटली के बीच में आपका एक बायलैटरल समिट हुआ था, तो ये कब हुआ था? ये आपका हुआ था 6 नवंबर को। 6 नवंबर को आपका ये बायलैटरल समिट दो देशों के बीच में समिट हुआ था, वो था इंडिया और आपका इटली। इंडिया के तरफ से, अ, प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी ने रिप्रेजेंट किया और इटली के तरफ से प्राइम मिनिस्टर जो है इटली के प्रोफेसर ग्लुसेपे कॉन्टे ने रिप्रेजेंट किया। इसमें डिफरेंट डिफरेंट इश्यूज पे बात की, जैसे including political, economic, scientific and technological, space and defence cooperation के बीच में इन लोगों का बात चला है और इस पे ये आने वाले समय में काम करेंगे। साथ ही साथ इन दोनों के इन दे, इन दोनों देशों के बीच में 15 मेमोरेंडम या फिर एग्रीमेंट भी साइन किया गया है, जो कि डिफरेंट डिफरेंट फील्ड्स को है, ले, है के फील्ड्स को लेके है, जैसे एनर्जी, फिशरीज, शिप बिल्डिंग और डिजाइनिंग सेक्टर में, ठीक है। इटली के जो प्रेसिडेंट है आपके वो है सेर्गो मैट्रेला और यहाँ के जो प्रेसिडेंट है वो तो सॉरी प्राइम मिनिस्टर है, मैंने बताया गुसेप्पे कॉन्टे। इटली की जो कैपिटल है वो है रोम और यहाँ की जो करेंसी चलती है वो है यूरो।
अगला सवाल है how many satellites were delivered with PSLV C forty nine तो 2020 का भारत ने space Indian space research organisation ने पहला मिशन किया है और इस मिशन का नाम ये जो हुआ है वो रॉकेट में आपका PSLV C forty nine से हुआ है। इसमें total number of ten satellites आपके लॉन्च किए गए हैं। तो ये इसरो का ओवरऑल फिफ्टी फ़र्स्ट मिशन था और आ, 2020 का पहला मिशन था जिस, जिसको इन्होंने पीएसएलवी रॉकेट के साथ काम किया है। पीएसएलवी कहने का मतलब पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल ठीक है। ये जो कैरियर है आपका 10 सैटेलाइट कैरी किया है जो कि आपका EOS zero one नाम दिया गया। अब EOS zero one क्या है? ये आपका एक अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है जो बेसिकली स्पेस है डिफरेंट एग्रीकल्चर फॉरेस्ट और डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए इंडिया को सपोर्ट करेगा। ठीक है? अगला सवाल है who chaired the fourth meeting of the OPEC India dialogue तो ओपीईसी इंडिया डायलॉग का फोर्थ मीटिंग किसने चेयर किया? ये चेयर किया गया बाय श्री धर्मेंद्र प्रधान। श्री धर्मेंद्र प्रधान भारत के मिनिस्ट्री ऑफ़ पेट्रोलियम और नेचुरल गैस और साथ ही साथ मिनिस्ट्री ऑफ़ स्टील से रिलेटेड है और इन्होंने चेयर किया है fourth meeting of the OPEC India dialogue. इसके साथ ही साथ जो मीटिंग है वो चेयर किया गया है यहाँ के जो मोहम्मद संसुई बार्किनिंडो है के द्वारा, जो कि सेक्रेटरी जनरल है ओपीईसी के। और बेसिकली इसमें बात की गई है कि जैसे रैपिडली आपका चेंज हो रहा है ग्लोबल चेंजेस में, या फिर उसके बाद फिर आपका जो तेल के जो दाम है वो ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहे हैं, और कुछ की फैक्टर्स है उसमें इस मीटिंग में चर्चा हुई है। अगला सवाल है how many bank WhatsApp partner for UPI payment तो जैसे कल मैंने आप लोगों को बताया कि व्हाट्सएप को परमिशन मिल गया है कि वो अब अपना यूपीआई सर्विस ऑन करे, चालू करे तो इसके लिए उसने कितने बैंकों के साथ पार्टनरशिप किया है? तो ये कुल मिलाकर पाँच बैंकों के साथ उसने पार्टनरशिप किया है। ठीक है, वो बैंक है आपके State Bank of India, HDFC bank, ICICI bank, Axis bank और जियो पेमेंट बैंक। ये पाँच बैंक है जिसके साथ व्हाट्सएप ने पेमेंट किया है ताकि वो अपना यूपीआई सर्विस स्टार्ट कर सके। मैंने कल भी बताया था आपको कि जो व्हाट्सएप है वो आपकी फेसबुक ओन्ड मैसेजिंग प्लेटफॉर्म है, व्हाट्सएप इनकॉर्पोरेशन, जिसको अप्रूवल मिल गया है एनपीसीआई से कि वो अपना UPI based payment service launch कर सकती है इंडिया में, ताकि ऑल ओवर द कंट्री, मतलब अंडर द कंट्री इंडिया के अंदर में वो लोग अपना पैसा भेजना या फिर से लेना कर सकते हैं। अगला सवाल है who became the first uncapped player to score 2000 run? तो अनकैप्ड प्लेयर कहने का मतलब जिसने अभी तक अपना इंटरनेशनल डेब्यू नहीं किया है, ठीक है ना, अपने कंट्री को इंटरनेशनली रिप्रेजेंट नहीं किया है। तो ये जो है प्लेयर आपके सूर्य कुमार यादव, ठीक है, सूर्य कुमार यादव ने अपने हंड्रेड आईपीएल मैच में ये रिकॉर्ड बनाया है और ये बन गए हैं पहले ऐसे अनकैप्ड प्लेयर जिन्होंने 2000 रन बनाए हैं। ठीक है, तो सूर्य कुमार यादव ऐसा पहले बन गए हैं जिन्होंने आईपीएल मैचेस में 2000 रन बनाए हैं और जिन्होंने अभी तक अपना इंटरनेशनल मैच नहीं खेला है। ठीक है, सूर्य कुमार कुमार यादव ये जो लैंडमार्क है ये अचीव किए हैं in the qualifier match versus Delhi. ठीक है, बेसिकली ये आपके मुंबई इंडियन के तरफ से खेलते हैं और इन्होंने जो क्वालिफायर मैच हुआ था Mumbai Indians versus Delhi Capital, उसमें इन्होंने ये ट्रेडमार्क हासिल किया है। तो जो एमआई के बैट्समैन रह चुके हैं, नंबर वन प्लेयर है अभी फिलहाल एमआई के, उन्होंने ये अचीव 100 आईपीएल मैच खेलते हुए किया है। और दुख की बात यह है कि इन्होंने 100 सौ मैचेस खेले आईपीएल के, जिसमें 2000 से भी ज्यादा रन स्कोर किए हैं, लेकिन अभी तक इनको इंटरनेशनली कोई चांस नहीं मिला है। तो ये थे हमारे आज के कुछ Important क्वेश्चंस जो मैंने आप सबके साथ डिस्कस किया। I hope इस सेशन आज आपके लिए हेल्पफुल होगी। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.